मसीह में सभी भाई बहनों को प्रभु के मधुर नाम से जय मसीह की। आज जिस वचन का हम मनन करने जा रहे हैं वो वचन लूका चैप्टर 17 वर्स 15 से लिया गया है। तब उनमें से एक यह देखकर कि मैं चंगा हो गया हूँ, ऊंचे शब्द से परमेश्वर की बढ़ाई करता हुआ लौटा। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, ये वचन हमें बताता है कि जिन लोगों का दिल एहसानमंद होता है वो हमेशा परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं। आप हमेशा उन लोगों के मुख से हमेशा सुनते हैं कि परमेश्वर की भलाई सदा की है, परमेश्वर की करुणा सदा की है। हालेलुया। वे जानते हैं कि उन्हें मिलने वाले हर आशीर्वाद का कारण पिता परमेश्वर है। लेकिन कुछ ऐसे भी लोग हैं जो परमेश्वर को सिर्फ अपने आशीर्वाद के लिए ही खोजते हैं। परमेश्वर से अपनी आशीषें प्राप्त करने के बाद उसी रास्ते चले जाते हैं जहाँ से वो आए थे। उनके दिल आशीर्वादों के आकर्षण की तरफ होते हैं, ना कि आशीर्वाद देने वाले की तरफ होते हैं। ऐसा ही एक वाक्य पवित्र शास्त्र बाइबल में हम पढ़ते हैं। लूका चैप्टर 17:13 हमें बताता है, उन्होंने दूर खड़े होकर ऊंचे शब्द से कहा, हे यीशु, हे स्वामी, हम पर दया कर। यहाँ प्रभु यीशु मसीह ऐसे दोनों प्रकार के लोगों से मिले। यहाँ वो एक गांव में जाते हैं जहाँ 10 कोढ़ियों ने प्रभु को पुकारा, हे यीशु, हे प्रभु, हम पर दया कर। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, जब आप दया के लिए प्रभु यीशु को बुलाते हैं तो वो हमेशा आपकी सुनता है। एक अन्य घटना, जब दो अंधे प्रभु यीशु को पुकारते हैं, बाइबल हमें बताती है, मत्ती चैप्टर 9 वर्स 27 टू 30 में हम पढ़ते हैं, जब यीशु वहाँ से आगे बढ़ा तो दो अंधे उसके पीछे ये पुकारते हुए चले, हे दाऊद की संतान, हम पर दया कर। जब वह घर पहुंचा तो वे अंधे उसके पास आए और यीशु ने उनसे कहा, क्या तुम्हें विश्वास है कि मैं यह कर सकता हूँ? उन्होंने उनसे कहा, हाँ प्रभु, तुम्हारे विश्वास के अनुसार तुम्हारे लिए हो। और उनकी आंखें खुल गई। यीशु ने उन्हें चिता कर कहा, सावधान, कोई इस बात को ना जाने। हालेलुया। लूका चैप्टर 17 वर्स 14 में हम पढ़ते हैं, प्रभु ने उन्हें देखकर कहा, जाओ अपने आप को याजकों को दिखाओ, और जाते जाते वह शुद्ध हो गए। मसीह में भाई बहनों, इसलिए इन 10 कुष्ठ कोढ़ियों ने जब प्रभु को पुकारा, प्रभु यीशु वहाँ रुक गए और कहा, जाओ अपने आप को पुरोहितों को दिखाओ। जैसे ही वो गए वो ठीक हो चुके थे। हालेलुया।
लूका चैप्टर 17 वर्स 15 में हम पढ़ते हैं, तब उनमें से एक यह देख कर कि मैं चंगा हो गया हूँ, ऊंचे शब्द से परमेश्वर की बढ़ाई करता हुआ लौटा, लेकिन एक ही वापिस आया और उनके पैरों में गिर गया और उनका धन्यवाद किया। हालेलुया। लूका चैप्टर 17 वर्स 17 का वचन हमें बताता है, इस पर यीशु ने कहा, क्या दसों शुद्ध ना हुए? तो फिर वो नौ कहाँ हैं? मसीह में भाई बहनों, यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह के इस दुख शब्दों पर ध्यान दें। अन्य नौ स्पष्ट रूप से जानते थे कि वे प्रभु यीशु मसीह जी के द्वारा ठीक हुए हैं, फिर भी वे उन्होंने वापिस जाने और धन्यवाद करने की जहमत नहीं उठाई। मसीह में भाई और बहनों, मैं आपसे यही कहना चाहूँगी, जब भी परमेश्वर आपके जीवन में आशीर्वादों की बारिश करे तो उस आशीर्वाद के बारिश का आनंद लेने से पहले उस आशीर्वाद की बौछार करने वाले परमेश्वर की स्तुति, महिमा और धन्यवाद और सम्मान देना याद रखें। परमेश्वर स्वीकार करें कि वह आपके जीवन में हर आशीर्वाद का विशेष स्रोत है। मसीह में भाई बहनों, क्या आप जानते हैं जब वह एक कोढ़ी चंगाई प्राप्त करने के बाद प्रभु यीशु मसीह को धन्यवाद देने के लिए वापस आया तो उसे अपने शरीर में पूरा बनने का और भी अतिरिक्त आशीर्वाद मिला। हालेलुया। लूका चैप्टर 17 वर्स 19 हमें हमें बताता है, तब प्रभु ने उससे कहा, उठकर चला जा, तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है। मसीह में भाई बहनों, यहाँ पर वह कुष्ठ रोग से ही पीड़ित नहीं था, उसे अपनी गायब उंगलियां और पैर की उंगलियां वापस मिल गई थी, इस रोग के कारण जो समाप्त हो गई थी। मसीह में भाई बहनों, जब आपका दिल परमेश्वर का आभारी होता है तो आप अपने आप को और भी बड़े आशीर्वाद के लिए स्थान देते हैं। हालेलुया। मसीह में भाई बहनों, अब हम सब मिलकर प्रार्थना करेंगे। धन्यवाद, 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 धन्यवाद पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर, सुबह से लेकर शाम तक आपने हमारे, हमारे संग संग रहे पिता परमेश्वर, हर तरफ से हमारी रक्षा की पिता परमेश्वर, उसके लिए धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर। परिवार के सब सदस्यों पर पिता परमेश्वर अपना सामर्थ भरा हाथ रखा पिता परमेश्वर, उसके लिए धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर। धन्यवाद पिता परमेश्वर, आपकी महिमा हो, आपके स्तुति हो पिता परमेश्वर, आदर महिमा सब आपको चढ़ाते हैं पिता परमेश्वर। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद का चढ़ावा चढ़ाते हैं पिता परमेश्वर। आपकी स्तुति हो पिता परमेश्वर, आपकी आराधना हो पिता परमेश्वर। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. स्तुति हो पिता परमेश्वर की, स्तुति हो पिता परमेश्वर की, पिता परमेश्वर की आराधना होवे, पिता परमेश्वर की आराधना होवे। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद पिता परमेश्वर।
इस शाम में पिता परमेश्वर आपको धन्यवाद देकर पिता परमेश्वर आपके सामर्थ्य भरे हाथों में आते हैं पिता परमेश्वर। धन्यवाद पिता परमेश्वर। जितने भी भाई बहन हमारे साथ इस समय प्रार्थना में जुड़े हैं पिता परमेश्वर, परमेश्वर जिन घरों में ये प्रार्थना सुनी जा रही है पिता परमेश्वर, पिता परमेश्वर उन सब घरों में तेरे नाम की आशीष उतरे पिता परमेश्वर। तेरी शांति से वो घर भर जाए पिता परमेश्वर। आत्मा, पवित्र आत्मा से वो घर भर जाए पिता परमेश्वर। उस घर में तेरे नाम की बरकत आए पिता परमेश्वर। सब पर अपना सामर्थ भरा हाथ रख पिता परमेश्वर, सबको संभाल कर रख पिता परमेश्वर। हालेलुया, हालेलुया पिता परमेश्वर। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद पिता परमेश्वर। मसीह में भाई बहनों, जब प्रभु यीशु आपको आशीर्वाद देते हैं तो आपको भी हर आशीर्वाद के लिए पिता परमेश्वर को धन्यवाद देना है। पिता परमेश्वर को सम्मान, महिमा, आदर देते रहना है ताकि आप परमेश्वर से बड़ी बड़ी आशीषें प्राप्त कर सके। पिता परमेश्वर को धन्यवाद का चढ़ावा चढ़ाना है। पिता परमेश्वर को धन्यवाद का लुभावना चढ़ावा चढ़ाना है। हालेलुया पिता परमेश्वर, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर। जिस घर में ही पिता परमेश्वर ये प्रार्थना सुनी जा रही है पिता परमेश्वर, उन घरों के लिए पिता परमेश्वर मैं आशीष और बरकतें मांगती हूँ पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर के नाम से हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर अगर कोई दुख तकलीफ में है तो उनका दुख तकलीफ पिता परमेश्वर के नाम, सामर्थी नाम से दूर होने पाए, पिता परमेश्वर के सामर्थी नाम से दूर होने पाए, ये प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर के नाम से। हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर हम आपके पास आते हैं पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर के वचनों के अनुसार भाई बहन, बुजुर्ग और बच्चे अपना जीवन बिताएं। हम प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर जो इसमें बीमार हैं पिता परमेश्वर, सारी बीमारियां उनसे दूर होने पाए पिता परमेश्वर के सामर्थी नाम से, दूर होने पाए सारी बीमारियां पिता परमेश्वर के सामर्थी नाम से। हालेलुया पिता परमेश्वर, ये प्रार्थना करते हैं, ये प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर के नाम से। हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर पर अपना विश्वास कीजिए, पिता परमेश्वर पर अपना अपना पक्का विश्वास रखिए। जो पिता परमेश्वर पर विश्वास करता है वो ज- अपने जीवन को सुरक्षित रखता है। हालेलुया पिता परमेश्वर। जिनकी इस समय शादी नहीं हुई है पिता परमेश्वर, शादी होने पाए पिता परमेश्वर। जो शादी में अड़चने आ रही हैं पिता परमेश्वर, उन सबको मैं आपके चरणों में लेकर आती हूँ पिता परमेश्वर। हे पिता परमेश्वर, उनकी शादी अच्छे जीवन साथी से होने पाए पिता परमेश्वर। हम पिता परमेश्वर के नाम से उनके जीवन में एक कार्य देखने पाए पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर उनकी गवाही सुनने पाए पिता परमेश्वर। उन पर दया भरा और दयालु भरा सामर्थ भरा हाथ रख पिता परमेश्वर। हालेलुया पिता परमेश्वर। जो अपना घर बनाना चाहते हैं पिता परमेश्वर, उनकी सारी ज़रूरतें तेरे नाम से पूरी होने पाए पिता परमेश्वर। भजन संहिता चैप्टर 34 वर्स 10 में आपने लिखा है पिता परमेश्वर कि जवान सिंहों को घटी हो सकती है पर भूखे भूखे भी रह सकते हैं, परंतु यहोवा के खोजियों को किसी भली वस्तु की घटी नहीं हो सकती। पिता परमेश्वर सब ज़रूरतों को पूरा करने वाला पिता परमेश्वर है। वे आपके खत्तों को भरने वाला पिता परमेश्वर है। वो आपकी घटियों को पूरा करने वाला पिता परमेश्वर है। वह आपकी घटियों को फ़ायदों में बदलने वाला पिता परमेश्वर है। पिता परमेश्वर के सामर्थ्य भरे हाथों में आपको सौंप देते हैं और पिता परमेश्वर आप पर अपना आशीष भरा हाथ रखे, बरकत भरा हाथ रखे, ये प्रार्थना करते हैं हम पिता परमेश्वर के नाम से। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद पिता परमेश्वर। जो लोग इस समय अच्छी नींद नहीं ले पा रहे हैं पिता परमेश्वर, डिप्रेशन में अपनी लाइफ गुजार रहे हैं पिता परमेश्वर, उन सब लोगों को आपके चरणों में लेकर आती हूँ पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर सबको अच्छी नींद और मीठी नींद देने वाला पिता परमेश्वर है, क्योंकि पूरी रात यहोवा हमारी रक्षा करता है और हमारे इर्द गिर्द देवदूतगण को रखता है। विश्वास कीजिए पिता परमेश्वर पूरी रात हमारी रक्षा करता है और पिता परमेश्वर हमारे संग संग रहता है। हमें अच्छी और मीठी नींद देने वाला हमारा यहोवा है। हालेलुया पिता परमेश्वर, हालेलुया पिता परमेश्वर। जिस घर में लड़ाई झगड़े चल रहे हैं उस सब घर सब सबका घर परिवार एक बना रहे पिता परमेश्वर। इस समय मैं प्रार्थना करती हूँ मसीह में भाई बहनों, पिता परमेश्वर हमारी प्रार्थना को सुन रहे हैं। पिता परमेश्वर सभी घरों के लिए शांति और आशीष मांगते हैं। पिता परमेश्वर से सब घरों के लिए शांति और आशीष मांगते हैं। लड़ाई झगड़े पिता परमेश्वर के सामर्थ्य नाम से दूर होने पाए। हालेलुया पिता परमेश्वर, हालेलुया पिता परमेश्वर। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद पिता परमेश्वर। जिस पर, जिस घर पर पिता परमेश्वर इस समय कर चढ़ा है पिता परमेश्वर, जिसने वो कर चुकाना है पिता परमेश्वर, परमेश्वर इस समय मैं प्रार्थना करती हूँ पिता परमेश्वर के सामर्थ्य नाम से कि उसको धन की बरकत दे पिता परमेश्वर, उसकी सारी ज़रूरतों को पूरा करे, उसकी पिता परमेश्वर उसकी कमाई में बरकत दे, आशीषें दे, ताकि वो वफादारी ईमानदारी से अपना कर्जा उतार सके। हालेलुया पिता परमेश्वर, धन्यवाद पिता परमेश्वर। जो जॉब की तलाश कर रहे हैं पिता परमेश्वर, उनके लिए जॉब की आशीषें मांगते हैं पिता परमेश्वर से। हालेलुया पिता परमेश्वर। जो ये लोग प्रार्थना सुन रहे हैं पिता परमेश्वर, उन सब लोगों के लिए जॉब के रास्ते खुले, उन्हें डिवाइन हेल्पर मिले पिता परमेश्वर के नाम से। हालेलुया पिता परमेश्वर। ये प्रार्थना करते हैं पिता परमेश्वर के सामर्थी नाम से। हालेलुया पिता परमेश्वर। शैतान की हर शक्ति दूर होने पाए पिता परमेश्वर के नाम से। जो बच्चे पिता परमेश्वर इस समय पिता परमेश्वर पढ़ाई कर रहे हैं, उनके लिए मैं प्रार्थना करती हूँ पिता परमेश्वर, उन बच्चों के लिए पिता परमेश्वर, सब बच्चे अपने साम, सब बच्चों का अपने सामर्थ्य भरे हाथों में रख पिता परमेश्वर, उनकी पढ़ाई करने में मदद और सहायता कर पिता परमेश्वर, उन्हें सब समझ और बुद्धि दे पिता परमेश्वर, उन्हें पिता परमेश्वर पढ़ने की आशीष दे पिता परमेश्वर, उनमें उन, उनमें अपनी शांति भर पिता परमेश्वर, उनको समझ और बुद्धि दे पिता परमेश्वर, उन्हें खरी बुद्धि का मनुष्य बना पिता परमेश्वर, उनका भविष्य तेरे नाम से फलवंत होने पाए। हालेलुया पिता परमेश्वर, हालेलुया पिता परमेश्वर। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद पिता परमेश्वर।
इस रात में पिता परमेश्वर सबकी रक्षा करना पिता परमेश्वर, सब लोगों को अपने सामर्थ्य भरे हाथों में संभाल कर रखना पिता परमेश्वर। जितने भी लोग इस समय ये प्रार्थना सुन रहे हैं पिता परमेश्वर, उनके घरों में तेरे नाम की आशीष आए पिता परमेश्वर, बरकत आए पिता परमेश्वर, वह घर तेरे नाम से शांति से भर जाए पिता परमेश्वर। सबकी ज़रूरतों को पूरा करना पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर इस समय प्रार्थना करते हैं हम पिता परमेश्वर के सामर्थ्य नाम से। हालेलुया पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर सब पर अपनी, अपना सामर्थ भरा हाथ रखना, रक्षा भरा हाथ रखना, सबको संभाल कर रखना पिता परमेश्वर। जीवन में शांति नहीं है पिता परमेश्वर, उनके जीवन में तेरे नाम से शांति आने पाए पिता परमेश्वर। तेरी शांति, दया और करुणा सदा की है पिता परमेश्वर। पिता परमेश्वर को हर बात के लिए धन्यवाद करें, पिता परमेश्वर को हर बात के लिए धन्यवाद का चढ़ावा चढ़ाएं। निरंतर हर बात के लिए पिता परमेश्वर को धन्यवाद करते रहें और प्रार्थना करते रहें। हालेलुया पिता परमेश्वर, धन्यवाद। प्रार्थना है जीवन बदलने का सामर्थ रखती हैं। हालेलुया पिता परमेश्वर, सबके लिए पिता परमेश्वर हम धन्यवाद करते हैं पिता परमेश्वर। सब, सब पिता परमेश्वर के लिए धन्यवाद करते हैं, पिता परमेश्वर को धन्यवाद करते हैं। जब हम पिता परमेश्वर को धन्यवाद करते हैं तो हमारी सारी निराशाएं पिता परमेश्वर दूर कर देते हैं और पिता परमेश्वर अपने सामर्थ्य से भर देते हैं। पिता परमेश्वर का धन्यवाद स्तुति करते रहिए, पिता परमेश्वर से प्रार्थना करते रहिए और निरंतर लगातार धन्यवाद करते रहिए। पिता परमेश्वर को धन्यवाद का चढ़ावा चढ़ाते रहिए। हालेलुया पिता परमेश्वर, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद पिता परमेश्वर। इस समय पिता परमेश्वर पूरी रात सबको शांति भरी नींद आए पिता परमेश्वर। कोई भी परेशानी, कोई भी कष्ट किसी के नज़दीक ना आने पाए पिता परमेश्वर। अपने हाथों में संभाल कर रखने वाला पिता परमेश्वर, रक्षा करने वाला पिता परमेश्वर है। यहोवा को हर बात के लिए धन्यवाद करते रहो, क्योंकि उसका, क्योंकि वो भला पिता परमेश्वर है, उसकी करुणा सदा की है। हालेलुया पिता परमेश्वर, जो ईश्वरों का परमेश्वर है उसका धन्यवाद करो, उसकी करुणा सदा की है। जो प्रभुओं का प्रभु है उसका धन्यवाद करो, उसकी करुणा सदा की है। वो कभी ना तुम्हें छोड़ता है ना कभी त्यागता है। हर बात के लिए पिता परमेश्वर को धन्यवाद कीजिए, धन्यवाद दी, धन्यवाद का चढ़ावा चढ़ाइए। हालेलुया पिता परमेश्वर, धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद का चढ़ावा चढ़ाते हैं पिता परमेश्वर। धन्यवाद के साथ ये प्रार्थना तेरे चरणों में रखते हैं पिता परमेश्वर। प्रार्थना सुनने के लिए धन्यवाद, प्रार्थना सुनने के लिए धन्यवाद पिता परमेश्वर। ये प्रार्थना हम मांगते हैं पिता परमेश्वर के नाम से। आमीन, आमीन, आमीन।